Hello friends, welcome back to my channel. जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मेरे सामने है एक पीठे का रेसिपी। बंगाली घरों में ठंडी के मौसम में ये वाला डेजर्ट बनता है, इसको chusi ka pitha बोलते हैं। चलिए ये वाला रेसिपी मैं आज आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने लिया है कढ़ाई, जिसको मैंने गैस में चढ़ा लिया है और इसमें डाल रही हूँ दो से ढाई कप जितना पानी। अभी इसको अच्छे से उबलने देंगे। थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर ले रही हूँ, एक पिंच जितना। अभी इसको ऐसे ही छोड़ देंगे गर्म होने के लिए। दूसरी तरफ एक प्लेट में मैंने लिया है दो बड़े चम्मच जितना मैदा और एक बड़े चम्मच जितना रवा मतलब सूजी लिया है। अभी ये दोनों को मिला के मैं एक मिक्सचर बना लूँगी। मिक्सचर हमारा बन के रेडी है। अभी हम उबलते हुए पानी में ये मिक्सचर डालने वाले हैं और तुरंत हमें चला लेना है ताकि उसमें गुठली या फिर गांठ ना पड़ जाए। देखिए, यही प्रोसेस आपको भी फॉलो कर लेना है और ये प्रोसेस आपको तब तक कर लेना है जब तक अच्छे से एक डो बन ना जाए। ये प्रोसेस फॉलो करने के लिए आपको थोड़ा पेशेंस रखने की ज़रूरत है, लेकिन एंड आपका जो रिज़ल्ट है वो बहुत अच्छा है, इसीलिए थोड़ा पेशेंस आपको रखना पड़ेगा। मेरे दिखाए हुए प्रोसेस आप फॉलो कीजिए। देखिए, डो हमारा बन के रेडी हो गया है। अभी इसमें से छोटे से लोइया मैं काट लूंगी और आगे का प्रोसेस दिखा रही हूँ। देखिए, ऐसे मैदा छिड़क लेना है हमें। देखिए, ऐसे ही छोटे छोटे चूसी आपको बना लेना है। देखिए, थोड़ा सा ही बन के रेडी हुआ है। मैं पूरा बना लेती हूँ पूरे डो से। देखिए, जितना डो मैंने दिखाया था उसमें से इतना चूसी बन के रेडी हुआ है। आप इसको धूप में सुखा के ज़्यादा दिन तक रख भी सकते हैं, बाद में भी इसका पीठा बना सकते हैं। देखिए, दूसरे तरफ दूध हमारा उबल गया है। अच्छे से बॉयल आने के बाद मैं इसमें ऐड कर ले रही हूँ खजूर का गुड़। फ्लेम को इस समय बिल्कुल धीमे रखना है। आप चाहे तो खजूर के गुड़ के बदले में चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन गुड़ डालने से इसका टेस्ट दुगना हो जाता है। थोड़ी देर इसको उबलने दिया। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ वो चूसी जो हमने बना के रेडी किया था। देखिए, अभी इसको फिर से पाँच से सात मिनट बॉयल होने देना है हमें धीमे आंच में।
हल्का सा चला लिया है। अभी देखिए, ये बन के रेडी है। इसको थोड़ा सा स्टैंडिंग टाइम में हम रखेंगे पाँच से सात मिनट हल्का सा ठंडा होने के लिए। इसके बाद सर्विंग प्लेटर में इसको निकाल लेंगे। देखिए, सर्विंग प्लेटर में निकाल लिया है मैंने। उसके बाद ऊपर से मैंने चेरी के साथ इसको गार्निश किया है। आप चाहे आपको कोई भी चीज़ पसंद हो उससे गार्निश कर सकते हैं, लेकिन ये वाला रेसिपी ज़रूर फॉलो कीजिए और इसको घर में एक बार ट्राई कीजिए। मेरा दावा है कि आपको ये ज़रूर पसंद आएगा। अगर मेरा रेसिपी आपको थोड़ा सा भी पसंद आ रहा है तो इसको लाइक करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ऐसे ही नए नए रेसिपी पाने के लिए। और पास में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर दबाना ताकि मेरी हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। मैं आप सबसे मिलूंगी एक नए रेसिपी के साथ में, तब तक मेरे पुराने वीडियोस को ज़रूर फॉलो करना। आज के लिए वीडियो में बस इतना ही। Bye bye.